Hello everyone, welcome back to my channel LAWCENTREWITHSIMRANGAHLOT। आज हम पढ़ने वाले हैं Art.19 OfConstitution यानी कि freedomofspeechandexpression। देखिए, ये लॉ एंड मीडिया के यूनिट 2 का फर्स्ट टॉपिक है और इसमें हम ये सब कुछ पढ़ेंगे कि मीडिया को यानी कि न्यूज़पेपर्स है या वो टेलीविज़न है, उन्हें इस राइट की, इसे, उन्हें इस आर्टिकल की इतनी ज़्यादा ज़रूरत क्यों है। सबसे पहले इसका मतलब क्या है, meaning. Freedom of speech and expression means the right to express one's own convictions and opinions freely by words, by mouth, writing, printing, pictures or any other mode. देखिए, एक्सप्रेस करने के लिए एक इंसान को कोई भी तरीके से हो सकता है, वो अपने ओपिनियन को फ्रीली एक्सप्रेस कर सकता है इसमें, यानी कि वो वर्ड्स के थ्रू लिख सकता है, ड्राइंग्स बना सकता है, कुछ भी प्रिंट करके कुछ भी बोर्ड पे पोस्टर्स लगा सकता है। ये सारी चीज़ें हैं, इससे वो अपने जो भी हैं ओपिनियंस उनको शेयर कर सकता है। It thus includes the expression of one's idea through any communicable medium or visual representation such as gestures, signs and the likes. देखिए, जेस्चर्स का मतलब क्या होता है, हमारे हाथ, जब हम कोई चीज़ बोलते हैं हमारे एक्सप्रेशंस कैसे हैं, हम अपने हाथों कैसे मूव करें। कोई इंसान होता है बिल्कुल चुप खड़ा है लेकिन अपने हाथों से ही, यू नो, जेस्चर से ही किसी को क्या बोल रहा है। The expression connects only also publication and thus the freedom of the press is included in the category. Free propagation of ideas is the necessary objective and this may be done by on the platform or through the press. देखिए, अगर अपने प्रोपोगेट करने के लिए अपने आइडिया के, अगर सर्कुलेशन की जो सर्कुलेशन का जो राइट है, फ्री सर्कुलेशन का, अगर हम वही न्यूज़पेपर्स को नहीं देंगे तो उनकी रीच नहीं बढ़ पाएगी। अगर एक न्यूज़पेपर प्रिंट हुआ लेकिन अगर वो सिर्फ 10 ही लोगों ने पढ़ा या पूरा ऑल ओवर इंडिया लोगों ने नहीं पढ़ा, लोगों को पता नहीं चला कि दूसरे एंड पे क्या हो रहा है, तो उसका कोई फ़ायदा ही नहीं है उसके बाद। तो इस वजह से प्रोपोगेशन का चाहिए। और ये देखिए, circulation is essential to the freedom as a liberty of publication is essential to that freedom as the liberty of publication. Indeed, without circulation the publication would be of little value. Exactly, अगर हम सर्कुलेट ही नहीं कर पाएंगे अपने न्यूज़पेपर को, अपने ओपिनियंस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में, तो उसकी वैल्यू इतनी नहीं रहेगी। अगर हम किसी चीज़ के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं और हम अकेले कर रहे हैं, कोई ध्यान नहीं देगा, लेकिन अगर हमारे साथ 100 लोग मिलकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो उस चीज़ की वैल्यू बढ़ जाएगी। इसमें एक केस भी है, Romesh Thapar versus state of Madras का केस है। यहाँ पर जस्टिस पतंजलि शास्त्री ने कहा था, freedom of speech and of the press lay at the foundation of all democratic organisation. देखिए, लोग को जब तक ये चीज़ नहीं बताएंगे या प्रेस के थ्रू जाके गवर्नमेंट को सब नहीं पता चलेगा कि लोग क्या चाहते हैं और क्या हो रहा है, तो डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन कोई भी वर्क नहीं कर पाएगी। Public education so essential for the proper functioning of the process of popular government is possible. देखिए, अगर गवर्नमेंट को हम ये नहीं बताएंगे हमें चाहिए वो नहीं चाहिए, तो फिर उस तरीके से फंक्शन भी नहीं कर पाएगी गवर्नमेंट। अब हम देखेंगे इसका scope. The freedom of speech and expression includes liberty to, to propagate not one's view only, it also includes the right to propagate or publish the views of other people. Otherwise, this freedom would not include the freedom of press. देखिए, सिर्फ एक मीडिया ही एक तरीका है जिससे सिर्फ एक इंसान अपने व्यूज़ नहीं बताता, बहुत सारे लोग आके अपने व्यूज़ बताते हैं, अपने ओपिनियन शेयर करते हैं। तो इसके लिए इसका स्कोप काफ़ी वाइड है और ये सबको इंक्लूड करता है कि जो भी चाहे अपने ओपिनियन शेयर करवा सकता है। फिर आती है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, जो कि थ्री टाइप्स की होती है। It helps an individual to attain self fulfilment. देखिए, ये एक तरीका है जिससे कि एक आदमी अपनी सेल्फ फुलफिलमेंट, अपने सारे ओपिनियन शेयर कर सकता है, अपनी जो भी नॉलेज है उसको हर चीज़ को जानने की एक हक रखता है वो, तो इससे वो सेल्फ फुलफिलमेंट अटेन कर सकता है, यानी कि पा सकता है। It assists in the discovery of truth. ज़्यादा देखो, अगर कोई इंसान ने चीज़ होते हुए सामने से देखी है और उसके बाद वो चीज़ बता रहा है कि मैंने देखी है ये चीज़ ऐसी हुई थी, तो सच ज़्यादा अच्छे तरीके से सामने आता है। It strengthens the capacity of an individual in participating in decision making. देखिए, ये एक तरीका है जिससे कि हर कोई अपना पार्टिसिपेशन दे सकता है, चाहे वो इलेक्शंस का टाइम है कि नहीं ये नेता ऐसे हैं, ये ऐसे हमें इन्हीं के साथ देना चाहिए, इनके ये फ़ायदे हैं, ये इनके ड्रॉबैक्स हैं, जो भी चीज़ें हैं आप इसको बता सकते हैं। डिसीजन मेकिंग में अपने आप का एक you know योगदान दे सकते हैं, पार्टिसिपेशन दे सकते हैं। इसमें एक लीडिंग केस आता है Prabhu Dutt versus Union of India. आप इसको तिहाड़ जेल के केस के नाम से भी याद रख सकते हैं। देखिए, इसमें एक था, मतलब दो लोग थे जो थे रंगा और बिल्ला, वो लोग जेल में थे, पर उन्हें अब वो चाहते थे कि वो अपना एक इंटरव्यू दें कि हमारे साथ जेल में क्या हो रहा है, हम कैसे रह रहे हैं जेल में। लेकिन जो जेल की जो अथॉरिटीज़ थी, जो तिहाड़ जेल दिल्ली में है, इसकी जो अथॉरिटीज़ थी, इन लोगों ने साफ मना कर दिया था कि नहीं, हम ऐसा कुछ नहीं देंगे। तो इस केस में कोर्ट ने कहा था कि भले ही एक इंसान जेल में है, वो एक मर्डरर है या कुछ भी है, लेकिन उस इंसान की अपने भी कुछ राइट्स हैं, उसके पास भी फंडामेंटल राइट्स है, freedom of speech and expression उसके पास भी है। तो इसके बाद उन्होंने अपना जो भी था, मतलब इंटरव्यू देना चाहते थे, इस केस के बाद उन्होंने दिया था फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को। अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है sales tax on newspapers. Printers of Mysore limited, Mysore के जो प्रिंटर्स थे उन्होंने ये केस डाला था। ये केस था versus assistant commercial tax officer. Supreme Court held that no sales tax can be imposed on sales of newspaper in the country. देखिए, अगर किसी चीज़ के ऊपर सेल्स टैक्स लगता है तो वो चीज़ बहुत महंगी हो जाती है, और न्यूज़पेपर्स अगर बहुत महंगे हो जाएंगे तो हर किसी के लिए अफोर्डेबल नहीं रहेंगे। गरीब आदमी भी है, वो अखबार पढ़ के खरीद के पढ़ना चाहता है जो कि दो या चार रुपये का आता है, लेकिन अगर उसके लिए हम फिर सेल टैक्स लगा देंगे वो चीज़ महंगी हो जाएगी और फिर हर एक आदमी का मतलब कॉमन मैन उसको नहीं खरीद के पढ़ पाएगा। But this does not mean the press is immune either from taxation or from general law. लेकिन देखिए, अगर प्रेस को फ्री कर देंगे बिल्कुल ही टैक्स से तो गवर्नमेंट को भी घाटा है, ऐसा नहीं है कि उनको कोई फ़ायदा हो जाएगा इसके लिए। और क्योंकि फोर्थ पिलर है डेमोक्रेसी का वो।
Newspapers are given concessional central sales tax of four percent on purchase of raw material. इसके देखिए, इसके बदले में क्या करा कि जब न्यूज़पेपर वाले जो अपने रॉ मटेरियल खरीदे, चाहे वो इंक है चाहे वो पेपर है, उसमें इनको कंसेशन देना जाना, दिया, दिया जाना शुरू कर दिया कि ऐसे नहीं तो ऐसे ले लीजिए आप। इसके बाद आया publication of sexually exploitive material. इसमें लीडिंग केस है Ajay Goswami versus Union of India का। पिटीशन फाइल हुई थी, petition was filed to seek protection from the court to ensure that minors are not expose to sexual exploitive material. देखिए, न्यूज़पेपर में हम कभी ये चीज़ नहीं देखते हैं कि किसी माइनर के सेक्सुअली एक्सप्लॉइटेड को मतलब उसके लिए कुछ उल्टा सीधा छपता है, ये चीज़ नहीं आती है न्यूज़पेपर्स में, क्योंकि ये उनके सेफ गार्ड करने के लिए उनका जो माइंड है उसको क्योंकि अगर किसी बच्चे को पता चल रहा है कि उसके बारे में ऐसा कुछ छप रहा है न्यूज़पेपर में, हर कोई सुन रहा है, तो उसको मेंटली उसके मतलब फ़र्क पड़ सकता है, उसको बहुत ज़्यादा वो चीज़ हो सकती है कि वो बच्चा उसको हैंडल ही ना कर पाए। तो उनके लिए ये चीज़ करी गई। The test of judging a work should be that an ordinary man of common sense and not of sound mind. देखिए, न्यूज़पेपर में जो भी चीज़ या लैंग्वेज छप रही है वो ऐसी होनी चाहिए कि हर कोई आम आदमी पढ़ पाए, ये नहीं कि भाई कोई ना पीएचडी करा हुआ है बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट आदमी न्यूज़पेपर पढ़ रहा है, नहीं, ऐसे काम होना चाहिए कि कॉमन मैन अगर वो दसवीं पढ़ा हुआ है, सिर्फ टेंथ तक पढ़ाई करी है उसने, वो भी न्यूज़पेपर पढ़ पाए, ऐसी लैंग्वेज होनी चाहिए उसमें। Article to shield juvenile innocence can not be imposed, वही चीज़ है। No news item should be viewed in isolation. देखिए, कोई भी चीज़ है उसको ऐसे नहीं होनी चाहिए कि इधर इतने लोग पढ़ेंगे या इसी इंसान को पता चलना चाहिए, नहीं, अगर न्यूज़पेपर में छप रही है तो जितने भी लोग उसको मास रीडिंग कर रहे हैं हर किसी को पता चलेगी। तो जो भी चीज़ है उनके बारे में, जो भी बच्चों के बारे में, माइनर्स हैं, जुवेनाइल हैं, उनके बारे में उस हिसाब से कोई चीज़ छपनी चाहिए, उनके लिए कोई सेक्सुअली एक्सप्लॉइटिव मटीरियल नहीं प्रिंट होना चाहिए। Fictitious imagination of anybody specially of minors should not be publish. देखिए, एक आदमी अपने ओपिनियन शेयर कर सकता है, लेकिन अपने मन की मनगढ़ंत कहानियाँ बना के बच्चों के बारे में नहीं शेयर कर सकता, वो सही नहीं है। आप वो चीज़ नहीं कर सकते हो। आप अपने ओपिनियंस दो, लेकिन अपने दिमाग में आपने कोई कहानी बना ली है कि अच्छा बच्चों के साथ ये है वो है, आप ये चीज़ नहीं प्रिंट कर सकते मीडिया में। इसके बाद आता है प्री सेंसरशिप is invalid. देखिए, प्री सेंसरशिप का मतलब होता है कोई भी चीज़ है वो प्रिंट होने से पहले उसको कोई सेंसर करे। जैसे मूवीज़ रिलीज़ होती हैं तो पहले उनको सेंसर बोर्ड देखता है कि इसमें कुछ ऐसा तो नहीं है जो कि लोगों को देखना नहीं चाहिए या लोगों के लिए गलत है। तो ऐसे ही न्यूज़पेपर के लिए भी डिमांड करी गई थी, लेकिन वो इनवैलिड बताई गई थी। The imposition of censorship of a journal previous to its publication would amount to an infringement of Article 19(1)(a). Article 19(1)(a basically freedom of speech and expression है, लेकिन अगर हम फ्री सेंसरशिप लगा देंगे उसके ऊपर तो वो जो उनके जो राइट्स हैं उसका वॉयलेशन होगा, उसका इन्फ्रिंजमेंट हो जाएगा। इसमें केस आया था Brij Bhushan versus State of Delhi. The Chief Commissioner of Delhi called the editor of an English weekly of Delhi to submit the duplicate copy in which the court said prohibiting newspaper from publication.
Of its own views or the views of correspondents about the burning topic of the day is an serious encroachment on the valuable right of freedom and of speech and expression. देखिए, वो जो चीफ कमिश्नर थे दिल्ली के, उन्होंने एक एडिटर को बुलाया कि भाई जो तुम छापोगे अपने पेपर में उसकी एक कॉपी पहले हमारे ऑफिस आनी चाहिए, हम देखेंगे कि आप कोई ऐसा टॉपिक तो नहीं है, क्योंकि उस टाइम पे शायद दंगे चल रहे थे, तो कि ऐसा कुछ नहीं है कि दंगे और भड़क जाएं, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ नहीं छपना चाहिए। जिसके ऊपर कोर्ट ने ये चीज़ कही कि नहीं, उन्हें जो छापना है आप उसमें से उनके जो राइट है, उनका जो आर्टिकल 19(1)(a का जो राइट है, आप उसको नहीं छीन सकते उनके ऊपर से। हाँ, अगर वो ऐसा कुछ छाप रहे वो गलत हो सकता है, लेकिन आप एक किसी के राइट का वॉयलेशन नहीं कर सकते, वो बहुत गलत बात है। देखिए, अब आता है press not immune from general law. देखिए, अगर उन्हें आर्टिकल 19(1)(a का सपोर्ट दिया जा रहा है कि वो कुछ भी छाप सकते हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसको गलत वे में यूज़ करें, उसके लिए भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। एक केस आया था Express Newspapers versus Union of India, the validity of the Working Journalist Act 1955 was challenge. देखिए, वर्किंग जर्नलिस्ट एक्ट बेसिकली ये थी कि जो बताती थी कि कितने आवर्स के इनका वर्किंग आवर्स होने चाहिए, इनके कितना इनके वेजेस होने चाहिए, ये सब कुछ। The act tells about the payment of for gratuity, hours of work, leave, fixation of wages, etcetera. S C said press is not immune from general law of application और ऑर्डिनरी फॉर्म्स ऑफ टैक्सेशन। देखिए, इसका मतलब ये नहीं कि उनको जो भी चीज़ है उनको किसी जनरल लॉ में या जैसे बाकी इंडियंस को ट्रीट करा जाता है उनको वैसे ट्रीट नहीं करा जाएगा, नहीं। अगर आप हमें उन्हें वो एक राइट दे रहे हैं, that doesn't means कि उनको बाकी सारे राइट से भी फ्री हो गया जाता है। गवर्नमेंट, सुप्रीम कोर्ट के आगे या किसी भी कोर्ट के आगे हर कोई इक्वल होता है। देखिए, banning entry and circulation of journal in Romesh Thapar versus State of Madras, वही केस है जिसमें पतंजलि शास्त्री ने जजमेंट दी थी, जस्टिस पतंजलि शास्त्री ने। The petitioner was a editor publisher who was not allowed to circulate his journal in the state in which the court held that this was encroachment of his right. Restriction of freedom of speech and expression can only be imposed on the grounds mentioned in Article 19(2 of the Constitution. देखिए, ये एक Romesh Thapar versus State of Madras में क्या है, रोमेश थापर एक एडिटर पब्लिशर था जो जिसके एक चाहता था कि वो अपना न्यूज़पेपर सर्कुलेट करे अपने स्टेट में, लेकिन जो बाकी जो पब्लिशिंग हाउस थे वो उसको वो चीज़ नहीं करने दे रहे। तो इसमें कोर्ट ने कहा कि नहीं, वो उसका राइट है जो आर्टिकल 19(1 में, आप उसको रोक नहीं सकते अपना न्यूज़पेपर या अपनी फ्रीडम ऑफ स्पीच को यूज़ करने के लिए, अनटिल एंड अनलेस वो ऐसे ग्राउंड्स को रिस्ट्रिक्ट कर रहे। देखिए, आर्टिकल 19(2 कुछ ग्राउंड्स बताता है जो कि आपका जो आर्टिकल 19(1)(a है उसको रोकता है। मतलब हर जगह आप जाके अपने ना इस आर्टिकल के नाम पे कि जी हमारे पास तो freedom of speech and expression है, आप कुछ भी नहीं बोल सकते हो। आर्टिकल 19(2 उस चीज़ का लिए बैकअप है और कि रोकता है कि आप ऐसे ऐसे नहीं कर सकते हो। तो यही चीज़ इसमें कही गई थी कि नहीं, आप किसी के राइट्स को नहीं तोड़ सकते हैं, और अगर कुछ अगर ऐसा हो सकता है तो सिर्फ उन्हीं ग्राउंड्स पर हो सकता है जो आर्टिकल 19(2 में दिए हुए हैं, जैसे कि डिफेमेशन, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, ये सारी चीज़ें हैं जो आर्टिकल 19(2 में दी गई हुई हैं। उसके बाद आया था fixing minimum price and number of pages.
इसमें केस था in Sakal Papers Limited versus Union of India. The daily newspapers orders 1960 which fixed the minimum price and pages of the newspaper was challenged by the petitioner that increasing the price without increasing the number of pages would be wrong and would decrease the market and will also decrease the space of columns. The government said that they are only doing the business activity. देखिए गवर्नमेंट तो ये चीज़ कह रही थी कि आप पैसे बढ़ाए जा रहे हो न्यूज़पेपर्स पे और पेजेस बढ़ाए जा रहे हो, सब करे जा रहे हो, पेज बढ़ा दे तो फिर कहते हो पेज तो बढ़ाएँ तो पैसे भी बढ़ाने पड़ेंगे। आप लोग बस बिजनेस कर रहे हो। लेकिन इस पे जो न्यूज़पेपर्स थे उन्होंने ये चीज़ कहा कि नहीं, अगर हम पैसे बढ़ाएँगे और उसके बाद अगर हमने पेजेस नहीं बढ़ाए तो ये बहुत गलत हो जाएगा लोगों के साथ, क्योंकि भाई अगर वो ज़्यादा पेज के लिए पैसे, मतलब वो ज़्यादा पैसे दे रहे हैं उसके बाद भी कम ही पढ़ने को मिले तो कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ का। तो इस पर कोर्ट ने कहा, the court rejected the state's argument and said freedom of speech and expression cannot be restricted, it can only be restricted on the grounds mentioned in article 19(2। देखिए यही चीज़ कोर्ट ने कही कि नहीं, आप ये फालतू के आर्ग्यूमेंट्स नहीं दे सकते कि वो बिजनेस एक्टिविटी कर रहे हैं या ये नहीं कर रहे हैं, नहीं, आप मिनिमम पेजेस और मिनिमम पैसे जो भी हैं उनके आप उसको फिक्स नहीं कर सकते हो, ये न्यूज़पेपर्स खुद डिसाइड करेंगे। आप ऐसे ही सिर्फ आर्टिकल 19(1) ए का इंक्रोचमेंट कर रहे हो, वायलेशन कर रहे हो किसी और के राइट्स के साथ। और ये चीज़ अगर किसी कोई रोक रहा है, किसी की इस राइट को रोका जा रहा है, तो सिर्फ उन्हीं ग्राउंड्स पे हो सकता है जो आर्टिकल 19(2 में दिए गए हैं। और ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरा आर्टिकल 19(12) जो है वो पूरा करवाऊंगी कि न्यूज़पेपर्स में के लिए क्या क्या या नॉर्मली भी क्या क्या ग्राउंड्स दिए हुए हैं जिसमें कि आप आर्टिकल 19(1) ए को नहीं यूज़ करते हैं। तो देखिए इस वीडियो को यहीं एंड करेंगे। और देखिए एक चीज़ हमेशा याद रखिए, ये एक टॉपिक ऐसा है जिसमें सबसे ज़्यादा केस लॉज आते हैं। लॉ एंड मीडिया के किसी और टॉपिक में आपको इतने केस लॉज नहीं मिलेंगे जितने कि इस टॉपिक में थे। और देखिए अगर आप अच्छा है, अगर आप नाम याद रख पा रहे हैं केस का तो बहुत अच्छा है, अगर आप नहीं याद रख पा रहे हैं एटलीस्ट उसके फैक्ट्स याद रखिए। और अगर आपको केस का नाम याद है तो उसे या तो ब्लैक पेन से लिखो या हाईलाइट करो। अगर आप कोई ऐसी चीज़ लिख रहे हो जो और कोई नहीं लिख रहा और आपको लगता है कि ये अच्छी चीज़ है, आंसर लिखने का तरीका है, तो उसे हाईलाइट करो, ब्लैक पेंसिल अंडरलाइंस करो या ब्लैक पेन से लिखो। ध्यान जाना चाहिए उसके ऊपर चेक करके कि हाँ इस बच्चे ने मेहनत करी है, पढ़ के आया है, ठीक है। और इस वीडियो का यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट वीडियो आएगी आर्टिकल 19(2 के ऊपर क्या क्या ग्राउंड्स हैं वो जो उसमें मेंशन करे गए हैं, मैं सब कुछ क्लियरली बताऊंगी। अगर आप चाहते हो किसी और टॉपिक पे वीडियो आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। तो इस वीडियो का यहीं एंड करते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।